Amitabh Bachchan का ऑफिस भी हुआ पानी पानी। Hello friends, this is me Manu and you are watching Boogle Bollywood. अगर हम बात करें इन दिनों मुंबई की, तो नगरी मुंबई में काफ़ी ज़्यादा तरीके की परेशानियां देखने को मिल रही हैं। जैसे कि बात करें कोविड की, तो कोविड के चलते लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानियां वैसे ही झेलनी पड़ रही हैं। अब साथ ही साथ आ गया है वहाँ पे मानसून का सीज़न और कल हिट किया है वहाँ पे Cyclone, जिससे बहुत सारे घरों में पानी भर गया है। उसके साथ ही अगर हम बात करें अमिताभ बच्चन की, तो अब अमिताभ बच्चन का ऑफिस जनक, उसमें भी पानी भर गया है और उसके साथ ही काफी सारे वहां पे वर्कर्स को प्रॉब्लम्स उठानी पड़ रही हैं। डेली ब्लॉग लिखते हुए अमिताभ बच्चन ने भी ये बात कही है कि मैंने अपने वर्कर्स को हर तरीके से हेल्प करने की कोशिश की है और मैं कर भी रहा हूँ। जैसे कि उन्होंने ये बात लिखी है कि उन्होंने अपने वार्डरोब से अपने वर्कर्स को अपने कपड़े दिए हैं, जैसे कि टी शर्ट, शर्ट्स और भी ज़रूरतों की चीज़ें उन्होंने अपने वर्कर्स को प्रोवाइड की हैं और उन्होंने कहा है कि मैं आगे भी करूंगा। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से दोबारा से अपील करी है कि घर में ही रहें, बाहर ना निकलें, क्योंकि it's all about your safety protocol, none of others. इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि बॉलीवुड के बड़े बड़े सेलिब्रिटीज भी अपने घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, तो कृपया आप भी अपना ध्यान रखें और अपने घर में ही रहें। उसके साथ ही अगर हम बात करें अमिताभ बच्चन के वर्क फ्रंट की, तो अब उनकी आने वाली मूवी होगी गुड बाय, जिसमें वो अपोजिट दिखेंगे नीना गुप्ता के। उसके साथ ही उनके आने वाली मूवी है चेहरा, जिसमें वो अपोजिट हैं इमरान हाशमी के। उसके साथ ही अगर हम बात करें अमिताभ बच्चन यानी बिग बी का फेमस शो कौन बनेगा करोड़पति, तो जल्द ही आ रहा है कौन बनेगा करोड़पति का सीजन थर्टीन। तो it's interesting कि इस साल कौन कंटेस्टेंट बनता है सीजन थर्टीन का करोड़पति। आप हमें अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि अमिताभ बच्चन की इस बात पे आपका क्या कहना है। बॉलीवुड की ऐसी ही हर एक अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिएगा हमारा चैनल Boogle Bollywood.